जिंदगी बहुत कीमती है, इसे प्यार से जियो। बस रोज़ इतना काम करो, गम को डिलीट करो, खुशियों को सेव करो, रिश्तों को रिचार्ज करो, दोस्ती को डाउनलोड करो, दुश्मनी को इरेज करो। बस हमेशा खुश रहो, मुस्कुराते रहो। झूठ में भले ही आकर्षण होता है, पर स्थिरता सत्य में ही होती है। शब्दों का वज़न तो बोलने वाले के भाव पर निर्भर करता है। एक शब्द मंत्र बन जाता है तो एक शब्द गाली। वाणी ही व्यक्ति के व्यक्तित्व का परिचय देती है। सत्य अपने लिए रखना, प्रेम दूसरों के लिए और दया सबके लिए, यही जीवन का व्याकरण है। अपने मन की किताब ऐसे व्यक्ति के पास ही खोलना जो आपको पढ़ने के बाद समझ सके। अगर आप किसी की निंदा को दिलचस्पी से सुनते हैं तो आप सुनाने वाले को बढ़ावा देते हैं। सुनाने वाले से ज़्यादा जिम्मेदारी सुनने वाले की होती है। सुनने वाला सुनना बंद कर दे तो सुनाने वाला किसे सुनाएगा। जीवन की तपिश को सहन करना सीखिए। वो पौधे मुरझा जाते हैं जिनकी परवरिश छाया में होती है। इंसान चाहे कितना भी खुश क्यों ना हो जाए, पर जब वो अकेला होता है तो वो सिर्फ उसी इंसान को याद करता है जिसे वो दिल से प्यार करता हो। कटी हुई टहनियाँ कहाँ छाया देती हैं। हद से ज़्यादा उम्मीदें हमेशा घाव देती हैं। इंसान का सबसे बेहतरीन साथी उसकी सेहत होती है। अगर उसका साथ छूट जाए तो वो हर रिश्ते के लिए बोझ हो जाता है। जिन चार लोगों के पास बैठकर आप दूसरों की बुराई करते हैं, निंदा करते हैं, यकीन मानिए आपके वहाँ से उठते ही वो चार लोग आपकी भी बुराई करते हैं।
एक गांव में आग लग गई। सब लोग आग बुझाने में लग गए। वहीं पास के एक पेड़ से एक छोटी सी चिड़िया उड़ी और अपनी चोंच में पानी भरकर आग में डालने लगी। वो बार बार चोंच में पानी भरती और आग पर डालती। उसी पेड़ पर एक कौआ बैठा था जो ये सब देख रहा था। वो चिड़िया से बोला, अरे पगली, तू कितनी भी कोशिश कर ले, कितनी भी मेहनत कर ले, तेरे बुझाने से ये आग कभी नहीं बुझेगी। इस पर चिड़िया बोली, मुझे पता है मेरे बुझाने से ये आग नहीं बुझेगी, पर जब भी इस आग को बुझाने का जिक्र होगा, मेरी गिनती आग बुझाने वालों में होगी, तेरी तरह तमाशा देखने वालों में नहीं। इतिहास से शिक्षा ली जाती है, पर निर्णय वर्तमान परिस्थितियों को देखकर ही लेने पड़ते हैं। खुद की समझदारी भी मायने रखती है, वरना अर्जुन और दुर्योधन के गुरु एक ही थे। जिसको मैं की हवा लगी उसे फिर न दवा लगी न दुआ लगी। हर दिन अच्छा नहीं हो सकता, पर हर दिन कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर होता है। खुश रहना है तो आज में रहो, परिस्थिति अच्छी हो या बुरी, रुकना मत, आगे बढ़ते रहना। नदियों को देखिए, नदियाँ कभी नहीं रुकती। एक बार कदम आगे बढ़ाती हैं तो वापस नहीं आती। जहाँ से शुरू होती हैं वहाँ फिर कभी वापस नहीं लौटती। हमारी ज़िंदगी भी नदियों की तरह होती है। रास्ते में आने वाला पत्थर उसका नया रास्ता तय करता है और कभी-कभी वो रास्ते में आने वाले पत्थर को तोड़कर आगे बढ़ जाती है, पर वो कभी नहीं रुकती। इसलिए ज़िंदगी में कभी रुकना मत, हमेशा आगे बढ़ते रहना। रुकी हुई चीज़ सड़ जाती है। बेशक हंसना अच्छी बात है, पर दूसरों पर नहीं।
दुख तब होता है जब हमारी नीयत साफ हो और दूसरे हमें गलत समझें। जिसको जो कहना है कहने दो, हमारा क्या जाता है। ये तो वक्त वक्त की बात है और वक्त सबका आता है। ज़िंदगी का सबसे बड़ा थप्पड़ भरोसा मारता है। घर पहुंचकर फ़ोन कर देना, ये कहने वालों को कभी न खोना। खुश रहना है तो अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले परिस्थितियों को देख कर लो। दुनिया को देखकर लिए फ़ैसले हमेशा दुख ही देते हैं। THANKS FOR WATCHING. Please subscribe my channel Mixed Flavour. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करें।